तेक पंज सव सत बंजव अंग तेश शोबित के जीव इस्त्री किस्तर अपनी तड़फन ब्यां कर दिये ते कदे शिकायत खुदतों ते कदे शिकायत उस परमात्मन ते कदे अपनी वेदना अपनी शकीनों अपनी सैलीनों दसनी कि ए दर्द है ए वेदना है ए दुख है मोरी रुण जुण लाया जीव इस्त्री कह रही है कि जंगल विच जड़े पंची अन मोरहन उना ने गीत गावना शुरू कर दिता कादे वास्ते क्योंकि बहने सावन आया यह जो सावन शब्द है जे परकर्तिनों देखिये ता जीवन बारा महिने दे विच एक महिना ऐसा जो सावन अदा है और सावन तो मुराद है सा पिलस वन जितने भी वन सी सावे हो गए अवदे हरे हो गए सावन इतना बाहर दा सावन है एक अंदर दा सावन है कि सुक्का होया मन हरा हो जावे मन सुक गया क्रोद करके लोब करके सुक गया ते मन हरा किस तरह होएगा जदों परमात्मा दे अनेक नाम दे विच एक नाम हरी भी है ते हरी किस तों बढ़े है कि जड़ा सुक्के होई मन नू हरा करदा है ओ हरी है जो जीवन दे विच विकारा नू हर लेंदा है ओ हरी है तो बाहर दा सावन तो मेरे ख्याल दे विच जी किसे दी उमर पंजा साल है ता उसने पंजा सावन देखे होनेगे किसे ने असी देखे होनेगे किसे ने वी देखे होनेगे किसे ने दस देखे होनेगे उमर दे मताबिक पर देखे तहन बावे थोड़े ही सही देखे पर बड़ी अफसोस ती गल्ले के अंदर दा सावन हले नहीं आया नहीं आया जिनाज जीवन विच अंदर दा सावन आगया वो मुबारक ने जीवन दे सामन दी प्राप्ती लई रोज संगत करदेने मुबारक ने अंदर दे सामन लई आशू बांदेने पाट करदे सिमरन करदे मुबारक ने क्योंकि जरूर आएगा सामन अंदर दा जरूर आएगा क्योंकि कल भी मैं अर्ज कर रहा से के अंदर दे समन लई परहली गलता यकीनन मिलदा है पर केल देने जे किसमत विच नहीं भी हुए मिलना ता केल देने ओधी गाय की भी बहुत मुबार्ग है ओधी गाय की भी सुकून देन दी है ओधी संगत भी खुशी दे जान दी है मोरी रुण जोन लाया भैने सावन आया हे पैन बाहर दा सावन आ गया मोरा ने गीत गावने शुरू कर देते ने होन मेरे जीवन विच सावन कर दाएगा बस ए पंगती मुक रखन पूरी शबत नो समझा तेरे इत्थे थोड़ा जा विश्राम देना है क्योंकि जदों असी कमांगे तेरे मंद कटारे और तेरे नो विश्राम देना है तेरे मंद कटारे जेवडा तेन लोभी लोभु लभाया तेरे तुम्राद है हे प्रभु तेरी जो कुद्रत है तेरे जो रंग बरंगी खेट ये नो देखके ये जो जीविस्त्री है मंद मंद कटारे ने जीविस्त्री मैंनो कटार वंगू लग दिये मैंनो मोहित कर दिये तेरी कुद्रत मैंनो मोहित कर दिये एक छोटी जी मैं पर्द कराँ जिदों आप जी ने कोई फिलम देखी हुए एक उदार ना है ते उत्थे जीकर एक दमपती बैठा हुया है जा एक जोड़ा बैठा हुया है ते उस ते पिछले पासे बनसपती दिखाने दे जह नदी बैर रही है जहां धरने बैर रहने जहां हावा चल रही है वो क्यों दिखाने देने वोड़ा एक बहुत बढ़ा कारण होंदा है कि उस उस खुद्रत नो देखके इना दे मन विचिवी प्रेम बैदा होंदा है तो जीव इस्त्री केंदी है हे खुदा हे प्रभू तेरी कुद्रत नो देखके मेरा मन मोहित हो गया कि मैं तेनों मिलाँ और मिलन दी तांग भी कैसी है तेरी दर्शन विटों खनी है वज्या मैं तेरी दर्शना दी पिछे बामे टोटे टोटे हो जाओ तेरी नाम दी पिछे बामे में कुर्बान हो जाओ और तेरा नाम चाहिए तेरी दिदार चाहिए और हां एक गल हो रहे हैं तुम मजूद हैं कुद्रत विच तुम मजूद हैं जर्रे जर्रे विच ता करके मैं तेरे ते मान कीता है जां तुम ता मैं मान किया तो दबिन केहा मेरा मान है प्रभू जे तुम ना हुँदा मैं किस ते मान कर दी तुम हैं मैं तेरे ते मान कर दी क्योंकि कई दफा से किसे वड़े मनुख नों कह देने हैं कि तुम साड़े कोल बैठा है ता सानुमान है तेरे कोड़ रुतबा है सानुमान है तेरे कोड़ ग्यान है सानुमान है जे ना हुँदा तेरे कोल ता से की मान करते हैं कुछ होई नहीं असी मान कीता है तेरे थे के तुम हैं ते गुरु नानक सहब दे बोलखन तुद बिन केहा मेरा मान तेरे तुम बगेर मेरा की मान है कुछ भी नहीं मनुख क्यों पुल के बैठ गया कारण की है पूरब दे चार धरम ते पच्छम देवी चार धरम ते इना दे चार ही ग्रंथ हन पूरब देवी ते पच्छम देवी ते पूरब दे धरम केड़े केड़ेने हिंदु धरम जैन धरम बद धरम ते सिख ते पच्छम दे जिसनों केंदेने सामी धरम ओखन यहुदी पारिसी इसाई ते मुस्लिम ते इना दियां चार किताबाने दानु गुरु ग्रेंसाई विच भी जिकर कीता है बेद कतेब कतेब तो मराद किताबाने चार किताबाने किडि किडि किताबाने कुरान अंजील तोरेत जंबूर यह चार किताबाने उरब दे विच भी चार दार्मिक गरंथ ने जे इस तरह कह देए वेद धंपत ते गुरु गरंथ साई ते जैनियां दा जो तार्मिक गरंथ है केंदे ने ओदे विच्छों अंजील एक गल लिख दी गए कि खोदा मनुखनों कहनदा है त्यान देन अल समझना इस गल नो खोदा मनुखनों कहनदा है कि जेकर मैतने बहुत सारी दौलत दमा ते तेरे विच्छ हंकार भी आ जानदा है ते तो मैनुख भुल भी जानदा है और जेकिदरे मैं तनो कुछ भी नदमा ता फिर तो मैनुख गालां भी गड़दा है ता भी तो मैनुख भी जानदा है और ये हकीकत है बहुती दौलत भी हो जावे तो कई दफा अंकार हो जानदा है मनुखनों मनुखनी समझता रबनों भी बोल जानदा है कई दफा खोद ही खुदा बढ़ के बढ़न दे पर ओ मुबारक ने जिनन असिकेंदें गुर मुख प्यारे है धन बहुता है फिर भी निमरता है रुत्बा बहुता है फिर भी निमरता है ग्यान बहुता है फिर भी निमरता है तो एक विद्वान केंदा है कि साई इतना दीजी है जा मैं कुटुम्ब सबाए मैं भी भूखा ना रहूं साधू भी भूखा ना जाए मैं भी भूखा ना रहूं और साधू नू कौन रह जाएगा जेरे कुल बंदगी है उसी ने करना है कुछ दान भी कर दू दो मेंगल ना हो गया तो गुरुनानक साहिब दे बोलने हे जीव इस्त्रिये तेरे कुल सुख बहुत ने पदार्थ बहुत ने इसनों कह देता जिवें एक इस्त्रिय दे बामा दे विच चूड़ा गुरुनानक साहिब जी ने सुखा दी तश्वी दिती है चूड़े नाल कि तुम बहुत सुन्दर चूड़ा भया होया है पर तेनुपती दा प्यार नसीव नहीं होया तेरे कुछ दुने आदे सारे सुख मौजूद अन पर निरंकार दा प्यार नसीव नहीं होया चूड़ा भन पलंगिश्यों मंधे सनवा ही सनवा कई दफ़ा मैं जिक्र करना कि पंज हजार गीत लिखे सी तैगोर ने विछोड़े दे तड़फन दे ते जदू उसने ए शब्द सुणिया ता ओर रो पया से वो इस करके रोया कि मेरे पंज हजार गीत तड़फन नाल भरे होए ने पर गुरु नानक दी बाणी ता मेरे तो भी किते पार हो गई तड़फन दे विछ इतनी तड़फन कि चूड़ा भन पलंग से उमंदे सन बाही सन बा तो अपना हथ अपनी बाण पलंग दे नाल इतने जोर नाल मार कि तेरा चूड़ा भी तुट जावे तेरी बाण भी तुट जावे ते पलंग दी बाही भी तुट जावे इतनी तड़फन होए क्यों क्यों कि एते वेश करेंदिये मुंधे हे जीविश्त्रिये तेरे कोड इतना शंगार है तेरे कोड इतने सुखन फिर भी तेरा पती पर्मातमा शहोरातो अवरा हो तो जेनों ही प्यार करदा पया है तेरे वल देख दई फिर कमी के देविचे एक दुनियामी तोरते जो मैं गल करां कि कुछ मायां बीबियां कह देने जाने जी कर विच जगडे बहुत हों देने क्योंकि पती प्यार नहीं विले तो धार्मिक जबाब मैं ए देना कि जो परमात्मा है जो पती है वो जत्र तत्र दिशा विशा होए फैलियो अनुराग वो प्यारदी तस्वीर है प्यारदी मूर्थी है पर ये कि तरी पतनी दे कोल प्यार है जीविस्त्री दे कोल प्यार है ता पती नुपालेंदी और इसकर के कुदरत ने बहुत बटी रहमत कीती है कि इस्त्री दे कोल प्रेम बहुत है कितनी दफ़ा पती भामे उन्हों डांट दाए फिर भी पती दे प्रेम विच बच्चियां दे प्रेम विच मस्ते तो सही बगे ने जे किदरी परमात्मा तेरे जीवन दे विच नदारद है ते फिर तुम होर प्यार कर, होर प्यार कर, होर तुम पलपल्ते शुकराना कर, तुम पलपल्ते तनवाद कर एक सवाल शेक्षादी साहब ने रखिया कहने लगे जितनी वी जोनिया हन सब तो उत्म जोनी के डिये मनुख दी और जे किदर किसे नो आसी गाल कडिये ते किसे जैनवर दिन आल उसनो तश्वी देने है अर्टिर जैनवर है जो सब तो में पैड़ा है कुद्धा क्योंकि किसे नो अप शुबद बूलने होनी तासी ए नही केर से तूँ शेयर है तूँ हाथी है तूँ सप और है तूँ गोड़ा है तुम मोर हैं, कदे ए नहीं केंदे बस सिद्धे तवरते कहें देना तूता कुद्ध है क्योंकि इसनु केंदे ने एक ऐसी जो नहीं है जिस्ती खुराव कभी गंदगी है होन दोजे पासे देख लो इसनु परत के दिखो इनना दोजे विच सबतों वद वफादार कौणे है कुद्धा इतना वफादार मनुख नहीं है उसना की माफ जितना वफादार कुद्धा है जोनी सबतों गटिया कुद्धे दी जोनी मनुख दी सबतों तम वफादारी विजकुता सबतों अगे मनुख कम ने बुलेशा नो फिर करना पिया राती जागन करें इबादत राती जागन कुते तैथों उते रात नो जगदे ने ते भाउकणों बंद मूल ना होंदे जा रूडी ते सुते तैथों उते के देने एक रोटी दी बुर की बंदे ने पाद ती है के देने कुता उसे दा ही मितर हो गया ते बामे कितनी दफा उसनू डांट दा है फिर इभी मुड मुड किया जन दा है मुड मुड किया जन दा है के खसम अपने दा दरना छड़न भामे वज़न जुते तैथों उते जे तेरे जीवन विच दुखा गया तो गुर द्वारे आना ही छड़ देन दा है संगत करना ही छड़ देन दा है और कुते नू भामे रोज जुते पैण मालक तों पर खसम अपने दा दरना छड़न भामे वज़न जुते तैथों उते फिर बुले शाह की कहनदा है बुले शाह जान देना बुले शाह कोई वस्त विहांज ले नामदी दौलत कठी कर ले बुले शाह तुँ यार मना ले नहीं ता बाजी लेगे कुते तैथों ते कहन देने फिर ओ बाजी लेगे तुँ रह गी है ते अज मौका है बाजी खटन दा बाजी लेण दा हुन गुरु नानुक साहब कहन देने ना मनियार ना चूडियां ना से वंगडियां हे जीविस्त्रिये मनियार ने तेरी बामा देविच चूड़े भी पाई रंग बिरंगे बहुत सोने पर उस मनियार ने तेरा कुझ नहीं समा रिया चूड़े ने तेरा कुझ नहीं समा रिया रंग बिरंगे चूड़े क्यों क्योंकि जो शह कंठना लगी हैं जलन से बाहर ने जेड़ी बामा पती दे गले दा हार नहीं बढ़िया केंदे ने उना पावा नू साड़ दो जेडियां पावा पती दे प्यार दा श्यंगार नहीं बढ़िया उना पावा नू साड़ दो जेडे संसार दे सुख प्रबूदी भगती विचे कम नहीं आए उस्ता कि माफ कहने ने सुखानों साड़ते क्योंकि प्रभू ने सुख देते सी कि तुम मौजदे नड़गा और असी उन्हों दे विच ही मश्गूल हो गए, उन्हों दे विच ही घचत हो गए तो मनुख कहन दा है मैंनो समाई ने मिलदा बंदगी करने ता मै की कर? कहतना फास के तुम पिसे मैफिल विच समा कड लेज़़दा है कड लेज़़दा है किसे थियर्टर विच जाना होवे समा कड लेज़़ HAib और परमात्मा ना करें ये जीवन विच कोई दुखा आ जाने था फिर समा कट लेंदा है, दॉक्तर को लोग जाना हो दसे, समा कट लेंदा है। और इस तों भी वड्डी खुशी आप जी होर भी ले सकते हो, इस तों भी वड्डी। और ओखुशी ए कि जित्थे आप जी आंदे हो नाल बच्चियानों भी लेया करो तुसी भी चलो जदो बच्चियान दी छटी हो वे कह दे करो तुसी भी साथे नाल चलो किसे मितर नों कह दो तुभी मेरे नाल चलो क्योंकि कुछ दिन पहलों दी गल है एक प्रेमी कहनदा है ज्यानी जी मैं मेट्रो विच जा रही है सी ते मेरे कुल आके एक मितर बैठ गिया मितर इस करके क्योंकि मानस की जात सब एक के पैचान गो पर ना ओ मैंनू जानदा सी ना मैं उसनू जानदा सी बस सीट ते बैठ गे ते उसने कहा दिता कि आपजी कित्थे रंदे हो ते जदो इंट्रोड़क्शन होया ते उसने एक गल कहा दिती कि तो एक कम कर रजूरी गार्डन गुर्द्वारी विच जपजी साबदी कथा चल रही है ते मौका है क्योंकि ए मौका कदे कदे बन दा है तो बहाँ में एक दिन बहाँ में दो दिन तो जबजी साबदी कथा जाके सुन केंदे ने ग्यानी जी ओ जबजी साबदी कथा में पहले दिन सुनी ते अजदा दिन है दो साल हो गयने मैं रोज ही गुर्द्वारी विच आके कथा सुन दा रोज आके ते ओ मनुख मेरे वास्ते कोई रैबरी पुरिश शी है कोई सादू सी जनाने मैं आके कहा देता तो एक दिन दी कथा सुन ले बस क्योंकि बस एही एक निशानी है सादू दी कि अब खोदी भी जुड़े आवया है और नानों भी जुड़दा है सब सहियां शहरावन गयां हाओं दाधी कह दर जाओं कि जितनी भी जीविस्त्रिया हन उना सार्यानों परमात्मा दा प्रेम मिलिया हुए आए मैं सडी होई कित्छे जाओं मेरा कोई संगी नहीं कोई साथी नहीं अम्माली हे शक्षिये हांखरी सुचजी मैं अपने आपनों केंदियां मैं बहुत सोणियां बहुत चंगियां पर तैशे हे एक ना भावा प्रभूदा प्यार तमेन बिलिया ही ने बहावे मैं अपने आपनों केंदियां मैं बहुत चंगियां और गलां बातां दे विच मैं सोगण भीयां के धन गुरु ग्रेंशाब दे बोल हन के गली हां सोगण बैने कंतन कब हुँ मैं मिलिया हे पैंड गलां दे विचता मैं सोहगण पर कदे पती दा प्यार नहीं मिलिया गलां दे विचता मैं प्रेमिया गुरु दा निरंकार दा पर निरंकार दा मिनो प्यार नसीब नहीं होया के नहीं कितनी वड़ी बदक्रिस्मती है मेरी मांथ गुंदाई बहुत सोनी टंगदे नाल में अपने केस समारे केस गुंदाई मांथ सोने टंगदे नाल फिर पट्टी भी कर दिये और देविच में संदूर भी पाई एक छोटी जी आप जीन में गल्द सा जदो बुलेशा दे गुरू ने शाह इनायत उसने कह दिता सी बुलिया तेरे विच दुर्गंद आ रही है तो उठ तो कि फकीरां दा कैन दा अंदाज कुछ होर होंदा है दुर्गंद कोई शरीर दी नहीं है बारी दुर्गंद नहीं है एक कई दफ़ा हंकार दी दुर्गंद आ जान दी है कई दफ़ा निंदा दी दुर्गंद आ जान दी है तो फिर गुरू दी मौज उन दी है कि पामे ओदा सेवक बिल्कुल ठीक है फिर भी गुरु ने कहँ देता कि मैं देखना चाहिना एक जबाब देे कि पीजान देस नहीं देता नहीं आ दा, कि मेरे कोल दरगन दखिथे, मैं तर बिलकुल ठीका जड़ो तिन दफहा बुलेशा नो किया, ति बुलेशा ने गल कहने नहीं समझी गुरू नाराज हो गया कहने लगे बोले शाह हों तुझा गर गर आ गया सोच दियां सोच दियां आ रहे है हुन मैं की करां गुरू नू किस्ट ना मना हुआ ते राहा दे विच ओकी देख़दा है कि एक जोपड़ी है उत्ते एक मुट्यार अपने वाल समारदी पई है ते बुले शाह ने पुछ लिया ते वाल क्यों समारदी पई है करने लगे पती नों रिजानों आसते अब जीनों ख़बर होवेगी बुले शाह ने भी ए रूप बना लिया से ते फिर उसने किया मैं नच नच यार मनावा भामे लोक कहन में नुखन लिया जदु इस वेश विच नच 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 रू की था ते जदु राग अलापिया बुले शाह ने कपड़े और तामाले पाई होएने नच रहे ने पैरा मेंच गुंगरू बनने होएने ते जदो उसने राग अला पिया ते उथे मैफिल बैठी सी रिशियां दी फकीरां दी गुरुआं दी उस्तादां दी ते शाह इनायत भी बैठा सी जदो ओधी अवाज और एक कन्ना विज़ पई ताम शाह इनायत कहनदा है ओ बुले शाह तूं इतनी तड़फन तेरी गाई की वीचे और इतनी तड़फन गुरु नो मिलन दी ते जदो शाह इनायत ने किया बुलिया तूं ते बुले शाह केंदा है नहीं माराज बुलिया नहीं गुलिया मैं भुल गया ते शाह इनायत ने गल बकड़ी पीच लया लिया ते जदो गुरु दे को आउंदे हो बस एही किया करो हम आउगण भरे है कोई गुना नाय हे प्रभू असी भारे होई यह आउगण दे तूं बक्ष तो बक्षन्द हरी हैं तो गुना बक्ष देंदा हैं तो बक्षन्द हरी क्योंकि जितनी निम्रता दे लाओगे उतनी रह्मत होएगी उतनी रह्मत होएगी एक मनुख ने मिन पुछ लेया करने लगे ग्यानी जी एक गल्द सो मैं रोज पार्थ करना है यह पार्थ नहीं करना है कि साथे दोवां दे विचे काउन चंगा है उसने रोज ही करना मैं रोज पार्थ करना यह नहीं करना इन दोवां विचे काउन चंगा है करने लगे ज्यानी जी दसो तब मैं उसनों कहा देता में जू नहीं करदा वो बड़ा ह्रान हुए करने लगे एक ही मैं तब समझया दो डिजाए तुछी मेरी ही गल कवोगी तू जू जब एप जू जू जब देता कडिता तो मैं अर्द की ती हो पाठ नहीं कर दा निमर्वप नॉल बर्या होया तू पाठ रोज कर दा है हंकार नल बर्या होया ए मैं कर दा मैं कर निमरता नल बर्या होया है तू पाठ रोज करदा है हंकार नल बर्या होया है मैं करदा मैं करदा ओ नहीं करदा गट तो गट निमरता था है तू पाठ कर मबारक है बहुत चंगी गले पाठ क्योंकि बंद खला सी ताइं होवेगी कुरान शरीफ दे विच एक पंगती आउंदी है कि कुरान दी आयत नाजिल वए इस करके कि तुम अपने जीवन नो समार ना की इस नो पढ़ दाईरे सारी जंद की पढ़ दाईरे सारी जंद की अब फिर अर्ज करां धनगुरु ग्रेंशाब दीबाणी भावे गीता दे पाठ भावे धार्मिक ग्रंथा दे पाठ जीवन नो समार नासते उत्रे ने ना की बस पाठ कर दे रोगो पढ़ दे रोगो धनगुरु अर्जन दिव सहब ने कह दे था पाठ पढ़ियो अर्बेद विचारियो नेवल भयंगम साधे पंच जनासयों संग न छुटकियो अधिक अहं बुद्ध बांदे और बुद्धी हंकारनल भर गई और भर गई जिस चराग ने घर को रोशन करना था उसी चराग ने घर को तबा कर दिया जिस सेवा ने जिस बंदगी ने जिस पुन ने जिस दान ने जीवन नो समारना से उसे पुन ने उसे दान ने मनुखदा जीवन तबा कर देता क्या हूं दान कीता मैं कीता पुन कीता है मैं कीता है एक गुस्ताखी में जरूर करांगा ते माफी मग लेना कि जदों जड़े हाड़े पीडी तन ते बहुत बड़ी रहमत हुई गुरु नानिक साहिब दी इस पावन अस्तान तो भी बहुत कुछ सेवा पहुंची एक थांत मैं एक दिखरी है सी कि एक रोटी दे सबजी पाके किसे नो दे रहे ने ओदी भी सेलफी ले रहे ने ओदी भी फोटो ले रहे कितनी फोटों लेंदा है परमात्मा जदों सानु धन देंदा है दौलत देंदा है रह्मता देंदा है कितनी फोटों लेंदा है रब कुछ भी नहीं तो अंजील विच एक पंक्ती अंधी है कि तू दान कीता और खलकत ने वहवा कीती तेनों कीते हुए दान दा फल मिल गया बस इतने मिलिया वहवा तो दान कीता तेरे दूजे हतनों ख़बर नहीं ये तेरा दान निरंकार दिदर ते पहुंच गया तो ए ध्यान देना जदों भी दान करना होवे पुन करना होवे दसंदी लोड़ी नहीं तो साहिब कंदे ने माठ गुंदाई पटियां भरिये मांग संधूरे अग गई नमनियां मरों विसूर विसूरे मैं मांग भी समारी मैं कपडे भी पाए लेकिन पती ने मेरे वल तक्या ही नहीं देख्या ही नहीं रब ने मेरे वल देख्या ही नहीं क्योंकि एक संत पुरिश दे संगत चल रही से हैं ते कथा दी समाप्ती होई ते एक मनुक खड़ा वाया ते उस संत नों कहनदा है महराज आप जी ने मेरे वल तक्या ही नहीं देख्या ही नहीं तो संत पुरिश कहना ही नहीं तक या तो ही दस देख्या ही ते उसने किया कि मैं बहुत बड़ दानी पुरिशया ते महत्मा ने किया बहुत चंगी गळे बहुत चंगी गळे ते ओ दानी पुरिश की कहने दाए कि आप जी जो खलकत नो कथा सुना देओ और अप जी धार्मिक गरंत भी पड़ देओ ते ओ दे विच लिखिया तो होवेगा कि दानी पुरिश नो की मिल दाए क्योंकि एक गल कुरान शरीव चे लिखी होई है पर जिदे नल गुर्मत सेमत नहीं है केड़ी के जीड़ा मनुख इथे किसे इस्त्री नो नहीं तकदा उसनो परमात्मा दे दर ते हूरा मिल दे आने जीड़ा एथे शराब नहीं पीन दा उसनो उत्थे अंगुरों दे शराब मिल दीए एक मौलमी कहने लिए के कि कमाल दा साथ दामे इस्त्री नहीं दे उत्थे अंगुर दी शराब देड़नगे तो मैं अर्द कर दिया से कुछ धार्मिक गरंत केंदेने जे तूँ एकम करेंगा एक कुछ मिलेगा तो उस मातमा नो पुछ लिया मैदान करना मैनू की मिलेगा मातमा केंदा है जे तूँ पुछ ही लिया तो फिर दसना मेरा फरज है नर्क मिलेगा आद दो कई महाराज, इतना दान कीता अंदर के मिलेगा, ते फिर दान करन्दा की फाइदा हूँ, मैं कितने ही गरीब बच्चियां दी शादी कराई, मैं कितने ही वर्क हाउस बनवाए, मैं कितने ही सकूल बनवाए, मैं कितने ही दरख्त लगवाए, तो मातमा कहन दा है, ओ फिरता, कोई छोटा मोटा नर्क नहीं फिर तेने बड़ा नर्क मिलेगा, छोटा मोटा नर्क नहीं फिर तेने बड़ा नर्क मिलेगा, क्यों, क्योंकि तो कम बहुत चंगे की तेने, बहुत चंगे, और नर्क मैनों इस करके करना पह रहा है कि तुम चंगी कम करके और जिथी तुम कह देता में की तेने बस उत्यी नर्क हो गया कास्च तुम कह देन्दा कि गुरु दी रह्मत दे सद के सबकुछ वह अब जीने कदी ध्यान ना देता वैए खोन दे देना कदे हर मंदर सहब ज़ितु जाओ जदो उसी नमशकार करनमस ते अंदर जामांगे गेट ते उपर कुछ लिख्या हुए है उन्हों पढ़ ना ये लिख्या हुए है उत्ती लिख्या हुए है इस पावन अस्तान ते सोने दी सेवा उस निरंकार ने परिपूर्ण परमात्मा ने आप रह्मत करके अपने अनिन सेवक दे शिर्ते हत रख के आप कराई है ये लिख्या हुए है पर महरज रंजी सिंग ने एवी इनकार कर दिता सी कि मेरे नाम नहीं लिखना पर संगता ने किया महरज लिखना है तक इस तरह दे बोल लिखे गए ने अमरता दे बोल खुण ए जीविस्त्री की केंदी है केंदी हे प्रबू मैं शिंगार भी करके देख लिया गल नहीं बड़ी मैं होर बहुत किसम दी चलाकी चतुराईवी करके वेखलाई मैंनु प्रबू द प्यार नहीं मिले आ खुण फिर एक दूजा नमा उधारन ले आए देखना कैसा उधारन केंदी हे खुदा हे प्रबू मैं रोवन्दी सब जग रुन्ना रुन्ने वणों पंखेरू तेरे प्यार वास्ते मैं रो रहियां मेरे नाल नाल पंची वी रो रहने मेरे नाल नाल पशो भी रो रहने मेरे नाल नाल दर्खत भी रो रहने मेरे नाल लाल शारे जीव रो रहे, होन तां तरस्खा जदू घार विच पिता रुठी जावे, ते मा, भाव पतनी उनु बनां दीये, ते पती नहीं मनदा, ते पतनी रो पेंदीये, ते फिर भी नहीं मनदा, नाल छोटे-चोटे बच्चे वी रों देने, ते फिर मा चैन पत्नी केंदे तु अवनता है थे चोटे-चोटे बच्चे भी लो रहे ने, वनता मंझा, ते उन्हा बच्चियां दवास्ता देंधिए, कि देख मेरे रोणती तुनु परवा नहीं होई ना सही, आज देख तेरे बच्चे भी लो रहे , फिर पती की करदा है, फिर बच्चि गुरु नानक साहब केंदेने हे प्रभू, हे परिपूर्ण परमात्मा मेरी तडफन देख मैं अकेला नहीं रो रहे है तेरे वास्ते आ सारे पशु, पंची, जलचर, नवचर, सारे दे सारे रुंदे पैने होनतना सोन मेरी बुगाज। मेरो वंदी सब जग रुन्ना तुन ने बनो पंखेरू, एक ना रुन्ना मेरी तन का बिरह जिन हों पिरों में छोड़ी है। मेरे अंदर जो तडफन है, एक बिरो है, काश जे कितरे वो पहला तो ही तडफना शुरू कर देंदा, पर नहीं, वो समा चुक दिया से। एक अलक है के फिर जीविस्त्री की केंदी परमात्मान, केंदी है प्रभू, तो सपने विच भी आया सी मरी गौल। उन पर तक दीदार छड़के ते उन सपने ते पहुंच गई जीविस्त्री केंदी है, तो सपने विच भी आया सी मरी गौल। पर किस तर आया पाइसा पाइवीर सिंग जी कहन दे सी कि सपने विच तु सामिले असानु असी ताह गल वकडी पाई नेरा नूर तुसी हत ना आये सडी कम दी रही कलाई तड़ तेरे सपने आया भी गया तो सपने विच आके एक विजली चमकी सी आया ते चला गया मैं जल भरिया रोई मैं रोंदी रही क्यों रौंदी रही? तोकि तू सपने विच आके चला गया मैं इसकर के रोई जिड़ा प्रेम मेने उचैदा सी मैं नहीं ले पाई हुन आए न सका तुझ कन प्यारे बेज न सका कोई हुन मैं भी तरी कोल नहीं आ सक दी मैं किसे न भेज भी नहीं सकती तेरे कोल जोकि तेरा पता नहीं तो कित्थे है हुन की करी सपने विच तो आया से सपना टुट गया तो चला गया हुन मैं तेरे कोल नहीं आ सकती किसे नो मैं भेज भी नहीं सकती तो हुन एक कम कर होन फिर दिरिष्टान किसटरा बदल दी है 老 peace केंदे हैे प्रभू होन जेकर मैं खुद भी नहीं आ सकथी मैं किसे नो बेजी भी नहीं सकथी और तूं भी नहीं आ सकथा ता फिर एक कम कर मैंनो नाइधी ही दे दे मैंनो फिर सपना आवे आओ सभागी नेंदडिये मत शहों देखां सोहें, मतां किते, फिर सपने विच तुम आ जाए, मतां किते आ जाए, और ए आप जी दा भी अनुबव होवेगा, और मैं आप जी दों अपना अनुबव दस्रियां, कि जदों सपने विच कथा चल दी है, जंगत बैठी हों दी है, बड़ा अनुद बढ़ रहे होंदा है, और जे किदरे नेद खुल जाए, तब परभू नों कहन दिया है, परभू नेद फिर लिया दे, तो सपना फिर शुरू हो जाए, तिर शुरू हो जाए, और इस गलते न और फिर जदों नेद आई, ते ओ सपना फिर लड़ी वार फिर शुरू हो जाए, फिर शुरू हो जाए, फिर कथा चल रही है, फिर कथा दी समाब्ती होई है, फिर चार दफा अख खुली है, चार दफा वो तस्वीर तुटी है, ते फिर अखीर तक फिर जदों चार दफा सपना आयां ते फिर पूरन हो जांदी ता सिवीर कई दफा और तो ही आओ सभागी नेंदड़िये मत शह देखां सोय और देखना कैंदने चंगा जे नेद भी नहीं आंदी ता फिर कोई गल नहीं और जे नेद आवी गई और सपने विच भी तो नहीं आया तना सही हों फिर क करिये को यह करने लगिए कोई ऐसा गुरूदा प्यारा जो मैनो तेरी गल सुना दवे लेक ऐसा को अर्यां साहिब की बाद जे आखे को तेरी जो कोई मैनो गल तो आवे कहो नानक क focus in सुनावे अग स्थ किया दीजिए कि उस नो एक गल में छोटी जी अर्ध करन लगा उस ताक्रीम आफ इसनों होर पासे ना ले जाएना क्योंकि कथा करन्दा मेरा मूल मकसद है सरफ रब दी गल आप जीनों रब दे ना जोड़ना ना के धन कमाणना है भाई वीर सिंग जी केंदे सी जित्थी तुसे कीरतन सुनन जानदे हो कथा सुनन जानदे हो कथा सुन के कीरतन सुन के भामे एक रुपईया भेंट गुरु दी गोलक विच भी पादे ना ते कीरतन करदा वे उथे भी पादे मैं फिर अर्ज कर रहे हैं इसनों होर पासे ना ले जाना पर उन्हा मा पुर्शांदी में गल्द सरे हैं अग्ये देखना उकी का देने कि जो बोल निरंकार दे उसने सुनाएने मबारक है अपनी कमाईदा जो कुछ हिस्सा एक रुपया भी है जदों उदे कोल पहुँचेगा ते उदे विच जो लंगर छकेगा बोजन छकेगा केंदाने अपजी दी भी कमाई सफल है और आपजी ने जो गुरु दे बोल सुने ने ओदे पिरती भी आपजी नो अदब होएगा शिदक होएगा ते भामे किठे भी जाओ भामे एक रुपया और जदू आपजी सोदर्दा पाठ सुन रहे हो पाई साब जी सोदर्दा पाठ कर रहे ने आप जी उथे पहुँच गए आप जी ने अदब दे नाड उथे भी पामे उसनो अदब देना प्यार देना है के सोदर्दा पाठ सुनाया पाई साब तैं साहिब के बाद जे आखे कोहो नानक क्या दीजी असी उसनों की देए ता मैननों तभावे तुसी दन ना देना मैननों तब एक कोई चीज देना के गुरूदी कथा सुनके किसे होर नो भी सुना दिया करो किसे होरनों भी निरंकार नाल जोड़ दिया करो ए भेंटे मेरी बस पैं साहिब की बात जे आखे कहो नानक क्या दीजए शीश वढ़े कर बैसन दीजए इस पंक्तिनों ट्यांदे नाल सुनूँ शीश वढ़े कर बैसन दीजए मैं अपना शिर कटके उदा आसन बढ़ाँ उदा सग्यासन बढ़ाँ खोन शीश तो की मराद होया थे और जिदों शीश ही कटके रख देता ते फिर कथा कौन सुनेगा फिर की तन कौन सुनेगा एथे शीश तो मराद है अपना हंकार नो मिटा ते जमी ते रख देया हंकार इस नो के देने शीश वड़े कर बैसन दीजे विन्शिर सेव करीजे जदों सेवा करनी होवे ता हंकार बिलकुल न लेड़ा बिलकुल न लेड़ा जदोंसी किसेदे घर लंगर छकन जाने हम ते ओकी कर देने भेंट देने यह बहुत बड़ी एकदार न चल दी आ रही है बहुत पराणी बहुत सनात तर बहुत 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 तनवाद, जे तुम लंगर चकन ना आमदा, ता मेरे ते उस दाते दी किर्पा किस तरा हूं दी, पाओ, कि एक दनवान है, फिर भी ओ कह रहे हैं, तुम मेरे ते किर्पा कीती है, बहाँ में ओ एक सदारन मनुख है, उसनो बोजन चकाया, उसनो लंगर सिकाया, तो उते हंकार नहीं सी कि मैं वड़ा हूं, उते हंकार नहीं सी कि मैं ज्यान बनता हूं, उते हंकार नहीं सी कि मैं कियां, कुछ भी नहीं है, शीश वड़े कर, बैसन दीजए, विनशिर सेव करीजए, सेवा करनी है, हंकार नो एक तरफ रखे, और एक गलचेते रखना, जे अपजीदे हथ विच जाड़ुए और सेवा करदे पे हो ते ए ना करना की मैं सेवा करदा पे हैं ए करना की प्रभू ने इतनी रह्मत बक्षी है वो सेवा ले रहे है जे किदरे मैंने जुकना ही ना आंदा ऐसी कोई तकलीब होंदी ऐसा रोग होंदा जो मैं जुकी ही ना पांदा ते किस तरह सेवा करदा जे मेरे हाथ ही ना होंदे मैं जाड़ू हथा होंदे विच किस तरह लेंदा मेरे हाथ ही ना होंदे मेरे कोड़ धान ही ना होंदा मैं की दान करदा मेरे कोड़ इलम ही ना होंदा मैं की ग्यान देंदा तेरा शुकर है, मैंनो इस ते जोगे बढ़ाया। एक गरीब दे घर एक चोर आया, गरीब दे घर जान देना। ते चोर ने नचना शुरू कर देता, उस गरीब ने। ते चोर कहनदा है कि मैं चोर हां ते तो नच रहे हैं मैं तेरे घर आया। कि ओ गरीब कीकंदा है, कि करते ने तो मैंनो धन्मान नहीं बढ़ाया। पर मेरी खुश किसमती है कि तुम कुछ समझ के ता आया है कि मैंनो कुछ ना कुछ इत्थे मिलेगा। ऐ दिविची मेनों हुशी है कुछ समझ केता है तुम आवे तेहना कुछ भी ना मिले तुम जदो आप जी दे को कोई आवे लोड़ बंद, कुछ समझ के आया आप जी ने ऐधे मेनों मिलेगा और जदो को कुछ समझ के आया ति ओदा दिल ना तोडना कुछ समझ गया है एक माँ पुरिष मेनो गल सुनाया करदा सी के देने ग्याने जी एक माँ पुरिष होया संत खेम सिंग बेदी ते ओ बैठा सी ते संगत भी बैठी सी ते एक कलंदर आऊ जाय रिछनू लेके और रिछनू ओ की कहनदा है कलंदर कहनदा है अज ऐसा नचना ऐसा नचना यह बहुत बड़ा घर है एतो तेनों सब किछ मिलेगा यह बहुत बड़ा घर है एते तेनों सब किछ मिलेगा और संत खेम सिंग बेदी कहनदे ने गुरु नानक साहिब देवन्ष देविचों ही बेदी कुल देविचों ही चल दे आ रहे सी जदो इतनी गल आखी ते उस रिछ ने जदो नचना शुरू की था ते ओ मापुर्श बैठे होए ने और नेतर सजल होगे कहने लग एक अलंदर और जे किदरे तुँ एक गल तारना तुँ बढा लई है कि ए बहुत वड़ा घर है बेदी दा एतने बहुत कुछ मिलेगा ते चंगा फिर एक कम कर एतने तेरा रिच कितने दाए कहने लगे माराज सो रुपे दाए कहने लगे पंच सो रुपे में तेरी जोली बीच पाना रिच दारसा खोल दे माराज सत्बचत क्योंकि तुँ के यसी ए माँ पुर्शन्दा घर है वड़ा घर है ते बहुत कुछ मिलेगा ते फिर बहुत कुछ देड़ना भी सड़ा फर्द बढ़ दे तो समझ किया है कुछ तो कहने ने उत्ती जब दी सहाब दापाट कीता है ते जल दे छीटे मारे ने उस रिच दे कहने दे देख दियां देख दियां ओर रिच पूरा हो गया पूरा ते ओ मापुरशिकेंदे ने और इसनों दे देता बहुत कुछ एदी जो नहीं कटी गई हूँ ए रब दे कोल जला गिया कहते कितनी वड़ियां रहमता ने गुरु नानुक साहब दे घर दिया कितनी वड़ियां रहमता अकीरी विच गल कहके मैं समाप्ती करना क्यों ना मरी जै जीरड़ा ना दी जै मैं क्यों ना अपना सब के जवार्दमा क्यों जाशो हो भया विड़ाना जी रब मिनों प्यार नहीं करदा ता मैं ओधे दरते ही बैठ जाओंगा मैं ओधे दर छड़ना ही नहीं है मैं ओधे दरते ही बैठा रहू कबीर साहिब गंदे ने कबीर के सो कैशो कुकी है ना सो ये असार रात दिवस के कुक ने कभे के सुने पकार कदे तब तु सुनेंगा मैं पकार दा ही रवांगा सुन दा है तुम पकार ना छड़ और जरूर सुनेंगा तो उसे मरन ना चढ़ और जरूर सुनेंगा तो गुरु साहद रेमता करन ये प्यार अब जिन्यों सार्यन अबक्षिश करन प्रलाचुकांदी खेमा